सभी को गुड इवनिंग। कैसे हो आप सभी लोग? प्यारे विद्यार्थियों, आज मन किया कि मेरे सभी विद्यार्थियों से मैं परिचर्चा करूँ। आप सब अपनी तैयारी के अंदर व्यस्त होंगे और होना भी चाहिए। जब रणबेरी का बिगुल बज जाए तो रणबेरी का बिगुल बजने के बाद योद्धा को उस युद्ध भूमि में उतरने के लिए पूर्ण रूप से तैयार होना पड़ता है। यदि रणबेरी का बिगुल या उद्घोष होने के बाद भी योद्धा अचेत अवस्था में रहे तो वो कायर कहलाता है, योद्धा नहीं। आप सबकी परीक्षा सिर माथे है। राजस्थान पुलिस की परीक्षा तो आज 16 अक्टूबर है और विश्व खाद्य दिवस है। मैं प्रश्न की भी बात कर लेता हूँ। आज से मात्र 20 दिन है और 20 दिन का मतलब है यानी कि फोर्टी फोर एटी, चार सौ अस्सी घंटे आपके पास शेष हैं। एक दिन में 24 घंटे के अकॉर्डिंग आज 20 दिन है तो चौबीस दूनी अड़तालीस, चार सौ अस्सी घंटे आपके शेष हैं। 480 घंटे के बाद में आपको इस रणभूमि में उतरना पड़ेगा और इस रणभूमि में उतर करके आपको आपका यो युद्ध है, इस युद्ध को लड़ना होगा, जीतना होगा। इस युद्ध को डट कर के अपन मुकाबला करेंगे, बिल्कुल घबराएँगे नहीं। अच्छे से धैर्य के साथ, पेशेंस के साथ अपन प्रतियोगी परीक्षा के अंदर बैठेंगे और आराम से हर प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़कर उसका सही जवाब अपन कॉन्फिडेंस के साथ में देंगे। आप सबको मैं एक बात बताना चाहता हूँ, आप बिल्कुल भी हड़बड़ाहट ना करें। आपकी जितनी तैयारी है अच्छी बात है, बेटर है, लेकिन आप सभी एक बात को ध्यान में रखना, आप अब इस अमूल्य समय के अंदर उन चीज़ों को अच्छे से ज़्यादा पढ़ें जो आपको कमज़ोर लगती है या आपका वीक पॉइंट है। आज आप एक डायरी बना करके हर सब्जेक्ट में वीक पॉइंट नोट करें। पार्ट ए राजस्थान पुलिस में रीजनिंग और कंप्यूटर है और इस रीजनिंग और कंप्यूटर में आपको जो कमज़ोर सब्जेक्ट लगता है उस सब्जेक्ट को आप नोट करेंगे और उस सब्जेक्ट को नोट करने के बाद उसकी अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे। आप करते क्या हैं, आप ये करते हैं, आपको जो अच्छे से आता है सब्जेक्ट उसी में लगे रहते हैं, जो आपको नहीं आता है उसके ऊपर आप ध्यान नहीं देते हैं। परीक्षा में फिर वही होता है बार बार, आपको जो नहीं आता है वो नहीं आता है और फिर आपके अंक कम आते हैं, फिर आप मेरिट में रह जाते हैं। ऐसे आप बहुत प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाएँ देते रहते हैं।
पार्ट जो सेकंड है उसमें आपकी साइंस कमज़ोर है या करंट जीके कमज़ोर है या संविधान कमज़ोर है या भारतीय भूगोल कमज़ोर है, उसको नोट करें और नोट करके उसी पे फोकस करें। अब ओनली 20 दिन के अंदर 480 घंटे आपके पास में शेष हैं। इसके बाद में महाभारत का ये रण होगा। 17 लाख योद्धा इस रण की तैयारी के लिए रणभूमि में उतरेंगे। यहाँ पर कौन विजयी पताका लहराता है? यहाँ आपको आप सभी एक तरह से प्यारे विद्यार्थियों अर्जुन हो और मैं गिरधर, वास्तविक तो नहीं लेकिन अपन भगवान के एक बहुत सूक्ष्म अंश रूपी कण है। ये गिरधर आपको उपदेश दे रहा है इस महाभारत के रण को लड़ने के लिए। आप सभी अर्जुन योद्धाओं को मैं ये बात कह रहा हूँ, आप सभी अर्जुन योद्धाएँ इन चीज़ों को ध्यानपूर्वक सुनें। आपका जो कमज़ोर बिंदु है उस कमज़ोर बिंदु को आप नोट करें कि करंट कमज़ोर है या साइंस कमज़ोर है या संविधान कमज़ोर है या भूगोल कमज़ोर है या आपकी अर्थव्यवस्था कमज़ोर है। उसी को आप 20 दिन में पढ़ें और जो सब्जेक्ट आपको पहले से ही आता है उसके ऊपर बार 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 पुनरावृत्ति नहीं करें, क्योंकि वो आपको पहले भी आता था, अब भी आता है और एग्जाम में भी आएगा। लेकिन वो नहीं आएगा जो आपको पहले भी नहीं आता था, अभी भी नहीं आता है, एग्जाम में भी नहीं आएगा। पार्ट से 45 क्वेश्चन राजस्थान जीके से संबंधित होंगे। उसमें आपका जो वीक पॉइंट है आर्ट कल्चर का है या हिस्ट्री का है या ज्योग्राफी का है, उसी को फोकस करके पढ़ें। एक बात ध्यान से सुनना, इस राजस्थान पुलिस के अंदर मेरिट डिपेंड करेगी कंप्यूटर, साइंस और करंट जीके पर। फिर से कह रहा हूँ, मेरिट डिपेंड करेगी कंप्यूटर, साइंस और करंट जीके पर। जिसके ये तीनों सब्जेक्ट ठीक हैं उसके और बाकी सब्जेक्ट ऑलरेडी ठीक हैं, ऑटोमेटिक ठीक हैं। आप इन तीन चीज़ों पे सबसे ज़्यादा फोकस रखेंगे। यदि आपकी ये पहले से मजबूत हैं तो अन्य चीज़ों पर फोकस करें, इन पर नहीं। यदि आपकी हर परीक्षा में यही बाधा या रुकावट डालते हैं तो इनको ज़रूर फोकस करना है। करंट जीके, कंप्यूटर और साइंस, इन्हीं के आधार पर मेरिट बनेगी। यही मेरिट का उछाल और गिराव डिपेंड करेंगे। इस बात को आप ध्यान से सुनना। फिर से मैं कह रहा हूँ, आपका जो वीक पॉइंट है उसको आप डायरी में नोट करें, क्योंकि बार-बार परीक्षा में आपका वो वीक पॉइंट ही गलत होता है। आपको जो चीज़ पहले आती थी वो आज भी आती है, आगे भी आती रहेगी। लेकिन आप करते क्या हैं, आपकी सबसे बड़ी गलती यही है, आपको जो चीज़ आती है उसी को आप बार-बार पढ़ते हैं। ये बिल्कुल गलत बात है, ये सफलता में बाधा उत्पन्न करने की बात है। आपको जो नहीं आती है उसको पढ़ें, उस वीक पॉइंट को आप सुधारेंगे तो आप श्योर सक्सेस हैं।
पेशेंस के साथ में अपन को पढ़ाई करनी है, हड़बड़ाहट नहीं करनी है कि यार आज सर बता रहे हैं कि 480 घंटे शेष हैं तो मैं क्या करूँ, क्या नहीं करूँ। नहीं, कुछ नहीं, ओनली आप पेशेंस, धैर्य, कॉन्फिडेंस के साथ कि मुझे पढ़ना है, पढ़ना है, ये करना है, करना है, अच्छे से तैयारी करनी है। आप अच्छे से तैयारी करेंगे, हार्ड वर्क करेंगे, दिन रात मेहनत कीजिए, क्योंकि मेहनत सबसे बड़ी है। आपको इन 480 घंटों के अंदर ना तो किसी फंक्शन में जाना है, ना अनर्गल बातों में उलझना है, ना किसी की जो द्वेषतापूर्वक बातें हैं या जो आपको ऐसे कह रहे हैं लोग कि तेरे से फाइट एग्जाम नहीं होगा, हम लिख के दे दे कागज़ पे, उन सारी बातों को इग्नोर करें, क्योंकि वो एंटीवायरस हैं। एंटीवायरस की ओर आपको ध्यान नहीं देना है। जो सकारात्मक बात कर रहा है उसी के साथ में आपको बात करनी है, वो भी कुछ समय, ताकि आपकी वो सकारात्मक ऊर्जा आपकी पढ़ाई के अंदर माइंड को रिफ्रेश करने में काम आए। अनर्गल जो बात कर रहा है उसको आप बिल्कुल भी ध्यान में ना दें। दूसरी बात याद करना है आपको, अब ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस सेट, यानी कि आपके पास में जो सब्जेक्ट वीक था उसके ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करें, और प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे तो अधिकांशतः क्वेश्चन उनमें से हूबहू मिल जाते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, आप सबको मैं ये आशीर्वाद देता हूँ कि आप अच्छे से तैयारी करें, मेहनत करें तो आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। फिर से कह रहा हूँ, 480 घंटे शेष हैं, आपको हड़बड़ाहट नहीं करनी है, पेशेंस रखना है, मेरी नौकरी ज़रूर लगेगी, खुद पे आपको विश्वास रखना है। पक्षी डाली पर बैठता है तो उसको खुद पर भरोसा है, पक्षी डाली पर बैठता है तो उसको खुद पर भरोसा है, ना कि डाली पर। इसी प्रकार से आपको आप पे भरोसा है तो आपकी नौकरी ज़रूर लगेगी। ये देर है, अंधेर नहीं है। प्यारे विद्यार्थियों, आपसे मुलाकात करने का मन किया, इस वजह से मैं आपके लिए ये 10-5 मिनट अ, मैंने सोचा कि बच्चों से मैं बात करूं, मुझे अच्छा लगता है। काफ़ी दिन हो गए बच्चे, क्योंकि मैं एक बात सभी को कहता हूं प्यारे विद्यार्थियों, शिक्षक शरीर है और विद्यार्थी आत्मा। यदि शरीर में आत्मा का प्रवेश नहीं है तो वो नाशवान है, और शिक्षक के पास में विद्यार्थी नहीं है तो वो भी नाशवान है। तो आप सब मेरी आत्मा है और मेरी आत्मा आप सब विद्यार्थी हो, इसलिए मैं आपसे बातचीत करने के लिए यहाँ पर आज इस वीडियो को लेकर के आया हूँ। खूब अच्छे से मेहनत करें, दिन रात मेहनत करें। बार बार फिर से मैं आपको यही कह रहा हूँ, 20 दिन में आपको वीक पॉइंट को ही क्लियर करना है, ना कि आपको जो चीज़ पहले से आती है उस पर फोकस ज़्यादा से ज़्यादा करना है। मेरिट का उतार चढ़ाव कंप्यूटर साइंस और करंट करेंगे, क्योंकि रीजनिंग राजस्थान जीके और इंडिया जीके लगभग लगभग हर विद्यार्थी का इक्वल होता है। इन तीन बिंदुओं को आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी करेंगे।
आपको बिल्कुल भी हड़बड़ाहट नहीं करनी है, कितने ही योद्धा हैं कोई दिक्कत नहीं, उन सब के अंदर आधे से ज़्यादा नहीं, यानी कि मात्र मैं आपको कहूँ कि 30% विद्यार्थियों में ही कंपटीशन होगा, 70% विद्यार्थी नाम मात्र संख्या में ऐड हैं। एक दूसरी बात और मैं क्लियर कर देना चाहता हूं, जिन विद्यार्थियों ने राजस्थान पुलिस का फॉर्म एक से ज़्यादा जिलों में लगाया है वो बिल्कुल भी नहीं घबराएं, क्योंकि वो जो विद्यार्थी हैं वो दोनों जगह परीक्षा दे सकते हैं। 6 नवंबर, 7 नवंबर, 8 नवंबर, हर दिन दो पारियों में परीक्षा का आयोजन होगा। यदि आपने जोधपुर से फॉर्म लगाया है तो जोधपुर भी परीक्षा देंगे, और आपने अलवर से फॉर्म लगाया तो अलवर भी आप परीक्षा देंगे। तो बिल्कुल भी कन्फ्यूजन ना हो। बहुत सारे विद्यार्थी विद्यार्थी को ऐसे शर्त लगाते घूमते फिरते रहें। कई विद्यार्थियों के कॉल आते हैं कि सर ऐसे कहना है कि आपका फॉर्म निरस्त हो गया, आप दो जगह परीक्षा नहीं दे सकते हैं। कुछ नहीं है। पिछले बार बहुत सारे मेरे विद्यार्थी हैं जो कईयों का एक विद्यार्थी था उसने फॉर्म लगाया दौसा से, उसका नंबर नहीं आया, और दूसरा फॉर्म लगाया दिल्ली बटालियन से, और दिल्ली बटालियन से उसका नंबर आ गया। दोनों उसने परीक्षाएं दी थी। तो आप दोनों परीक्षाएं दे सकते हैं, इसमें कतई कंफ्यूजन नहीं रखें। खूब अच्छे से पढ़ें। मैं आपको बीच में फिर दो चार पाँच दिन के बाद में मुलाकात करके फिर मोटिवेट करूंगा। पैसेंस रखें, धैर्य रखना है, कॉन्फिडेंस रखें, आत्मविश्वास रखना है, मेहनत पर भरोसा रखना है। इन सारी चीज़ों को आप ध्यान में रख करके पढ़ेंगे तो आप ज़रूर कामयाब होंगे। ये महाभारत का युद्ध 6, 7, 8 नवंबर को फिक्स है। इसका युद्ध स्थल परीक्षा कक्ष है। इसमें आप सभी अर्जुन की भूमिका में हो और आपके गुरुजन हम जैसे गिरधर की भूमिका में हैं, और ये गिरधर आप अर्जुन जैसे योद्धाओं को तैयार करके इस रणभूमि में उतारेंगे तो श्योर सक्सेस होंगे आप और आप युद्ध में जीत हासिल करेंगे। प्यारे विद्यार्थियों, आपकी सफलता हमारी सफलता है। धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। Thank you. नई ऊर्जा के साथ आपको समय से खान पान करना है, पर्याप्त नींद लेनी है, समय से खान पान करना है, पर्याप्त नींद लेनी है। टुकड़ों में पढ़ लो। जैसे मान लो आज आपको 50 पेज पढ़ने हैं तो 50 पेज पढ़ने हैं तो 10 पेज एक घंटे में, 5 घंटे में, सॉरी 5 तो क्या लगेंगे 10 पेज में, 20 में, 20 मिनट में, 30 मिनट में आप उनको पढ़ें। उनको पढ़ने के बाद में फिर ब्रेक लें, आप थोड़ा सा मनोरंजन कर सकते हैं, लेकिन एक सोशल मीडिया को आप बिल्कुल इग्नोर कर दें, क्योंकि ये एक ऐसा एंटीवायरस है, यदि इसकी लत आपके लग गई तो आपको ज़रूर 500% इस महाभारत के युद्ध में दुर्योधन की भूमिका में ले जाकर के ग्रसित कर देगा। इसलिए इस चीज़ को छोड़ देना। अच्छे से आपके इष्ट देव को सुमरते रहें, क्योंकि मैंने खुद ने देखा है, जो भी आपका इष्ट देव है उस इष्ट देव का आप ध्यान करते हैं तो वो पॉजिटिव एनर्जी देता है, किसी भी रूप में दे।
पर्याप्त नींद लें, नियमित भोजन करें, फालतू की अनर्गल बातों से बचें, सोशल मीडिया से बचें, केवल टारगेट रखें कि महाभारत का युद्ध छः सात आठ नवंबर को है। प्यारे विद्यार्थियों, मैं समझता हूँ कि आपको जितनी बातें मैंने बताई है वो सब बातें आपने अच्छे से सुनी होंगी और आप ज़रूर एक तरह से ऊर्जावान, धैर्यवान, आत्मविश्वासवान, एक तरह से युद्ध को लड़ने के लिए पर्याप्त योद्धा के रूप में आप तैयार हो। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। Thank you.